हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ड्राइब डॉन और दोस्तों हमारी पिछली वीडियो में हमने बात की थी टोयटा फॉर्टूनर और टोयटा इनौवा क्रिस्टा के 2019 मॉडल्स की जिने कंप्णी ने रिसेंटले लांच कर दिया है और कुछ नए फिचर्स के साथ-साथ इ और अभी हाले में फॉक्स वागन की टी रॉक जो कि एक कॉम्पेक्ट एस्यूवी है उसके भी इंडिया में लॉंच होनी खबरे काफी जोर उपर है तो चलिए वापस बात करते हैं फॉक्स वागन एम्यो के कॉर्पोरेट एडिशन की और जानते हैं कंप्णी इसके अंद का तो फॉक्स वैगन एम्यो कॉर्परेट एडिशन का जो प्राइस रखा है वो उसका इस्चार्डिंग प्राइस है 6.69 lack रॉपीस पेटारोल वYeरांट के लिए और 7.99 रॉपीस डीजल वीरांट के लिए और जो प्राइस है एक e-showroom प्राइस है एम्यो कॉर्परेट एड को अभी चार साल की वारंटी या फिर एक लाग किलो मीटर तक की वारंटी आपको इससाथ मिल रही है और साथ ही इसके अंदर आपको फ्री रोट साइट एसिस्टेंस भी दिया जा रहा है AMU Corporate Edition की फीचर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको 16 इंच के Alloy Wheels, Cooled Glove Box, Leather Wrapped Steering, Footwell Lamps, Touch Screen Infotainment System जो की Compatible है Android Auto और Apple CarPlay के साथ इसके अलावा इसके अंदर आपको Height Adjustable Driver Seat भी दी गई है गारी की Safety देखते हुए इसके अंदर आपको Airbags, ABS, Cruise Control जैसे Features मिलते हैं और इसके साथ भी आपको काफी Advanced Features भी इसके रदद दिये गए हैं जैसे की Rain Sunsic Vipers, Reverse Parking Sensor and Camera और इसमें पीछे भी आपको Ace Event मिलते हैं Volkswagen AMO में पावर भी आपको अच्छी मिलती है और इसके अंदर आपको एक पेट्रोल और इसके अंदर आपको एक पेट्रोल और इसके अंदर इसके साथ अगर हम बात करें इसके डीजल इंजन की तो इसके अंदर इसके अगर आपको 1.5 लिटर का 4 सेलेंडर वाला इसके इसके अलाव दोस्तों अगर आपको AMO या फिर इसी के सेग्मेंट के कोई दूसरी गाड़ी खरीतनी है तो जो आप्शन्स हैं आपके पास AMO के अलावा हो है मार्दी सुजुकी डिजायर, होंड़ा एक्सेंट, टाटा टी गौर, फोर फीगो एस्पायर और होंडा अमेज ये कुछ ऑप्शन्स है जो कि इसी सेग्मेंट के हैं और इसी के साथ के हैं अगर आप फॉक्स वगनी गाड़ी नहीं लेना चाहते हैं हालागि फॉक्स वगनी गाड़ियां बहुत ही अच्छी मानी जाती हैं तो आप इन ऑप्शन्स में भी कुछ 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 कर सकते हैं और इसके अलाओ ही अगर आप इस गाड़ी के बार में कुछ जानना चाहते हूँ तो कमेंच सेक्षन में हमें मेसेज कर सकते हैं और एक वीडियो बसंद आई हो तो इसको लाइक और शिर्ट करना ना भूलिएगा हम जल्दी आप से फिर मिलेंगे कार और पाइक वर्ल्ड की लिटेस इंफॉर्मेशन के साथ और इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप से इबर फिर वही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप गाड़ी ड्राइब करते हैं गाड़ी से ट्रैवल करते हैं तो सीट बैल का यूज जरूर कीचिए चलान से बचने के लिए नहीं अपनी इस खुद की सेफटी के लिए क्योंकि यह बहुत इंपॉर्डेंट है और लास्ट में मैं उम्मेद करता हूँ कि आप स और लास्ट